हेलो दोस्तों, welcome to SUNSHINE ARTIFACTS. जैसा कि आप सभी जानते हैं गणेश चतुर्थी का त्यौहार आ रहा है, तो मैंने इस बार ये कुछ नया सा ट्राई किया है। ये है एक sea shell backflow incense burner. मैंने पहले भी एक बैक फ्लो इंसेंस बर्नर बनाया था, जिस वीडियो को आप लोगों ने बहुत प्यार दिया था। आशा है कि ये वीडियो भी आप लोगों को पसंद आएगा, तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को SUBSCRIBE करें। तो आइए इसे बनाते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम ये सीशेल मोल्ड लेंगे और इसमें थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे, जिससे कि हमारा मटेरियल इसमें चिपक ना जाए। ये मोल्ड आपको आसानी से, अ, ऑनलाइन मिल जाएगा। अब हम थोड़ा सा whitecement लेंगे इस मोल्ड में भरने के लिए और उस whitecement में हम वाटर और ब्लैक एक्रेलिक कलर का एक मिक्सचर डालकर अच्छे से इसे मिला लेंगे। इसके बाद हम इस मोल्ड के अंदर इसे डाल देंगे। अब सूखने के बाद हम इसे डीमोल्ड करेंगे। थोड़ा आराम से करना है ताकि ये कहीं टूट ना जाए। वैसे ये इतना, अ, स्ट्रॉन्ग तो होता ही है कि इतना जल्दी टूटेगा नहीं। जैसा मैंने सोचा था कि इसका ब्राइट ब्लैक कलर आएगा तो वो कलर नहीं आया है, तो इसलिए मैं इस पर ब्लैक एक्रेलिक कलर की एक कोट लगाऊंगी एंड देन बैक साइड पर भी इसे ब्लैक कलर करूंगी और ऊपर सूख जाने के बाद मैं इस पर गोल्डन आउटलाइन दूंगी। इससे इसे एक क्यूट सा प्यारा सा लुक आएगा। ऐसे आपको दो बनाने हैं, दो सीशेल बनाने हैं। अब इसके बाद हम इंसेंस बर्नर को रखने के लिए एक इंसेंस होल्डर बनाएंगे। थोड़ा सा क्ले लेकर उसे हम मिक्स कर लेंगे, देन हम उसे फ्लैट करेंगे और इस तरीके से फ्लैट करना है कि ज़्यादा थिन ना हो। ज़्यादा थिन होगा तो फिर वो ठीक से वर्क नहीं करेगा। अब ये एक निप्पल पड़ा हुआ था पुरानी बॉटल का, तो मैंने इसी को ले लिया। आप चाहें तो कोई भी ऐसी चीज़ ले सकते हैं जिसमें आप इसको इस तरीके से शेप दे सकें। अब इसे शेप देंगे हम। ये ध्यान रखना है कि ऊपर और नीचे दोनों ही साइड पर क्ले में जो शेप है इसमें होल होना चाहिए ताकि स्मोक जो है वो नीचे की तरफ आ सके। अब हम ये जो एक्स्ट्रा, अ, अपर साइड पे एक्स्ट्रा क्ले है इसको कट करके अलग हटा देंगे और इसे अब हम सूखने के लिए रख देंगे। जब ये हमारा जो होल्डर है ये सूख जाएगा तो इस तरीके से इसे अलग हटा देंगे और ये ऐसा दिखेगा। अब हमें इसे भी ब्लैक कलर करना है। एक्चुअली इसमें अंदर भी ब्लैक कलर करना है, बट सॉरी मैं वो वीडियो, अ, का पोर्शन स्किप कर दिया मैंने, बिकॉज ये सूख रहा था और फिर जब मैंने कलर किया तो मैं उस समय वीडियो नहीं बना पाई। इस तरीके से ये हम इसको कलर कर देंगे और सूखने के लिए रख देंगे। अब हम इसे असेंबल करेंगे।
तो यहाँ पर मैंने ग्लूगन ट्राई किया था बट उससे हुआ नहीं था बिकॉज़ थोड़ा सा हैवी होता है ये सी शेल्स। तो अब हम इसमें सुपर ग्लू ट्राई करेंगे। सुपर ग्लू को इस तरीके से लगा देंगे और दोनों पोर्शन जो है सी शेल ट्रे का इस तरीके से हम जोड़ देंगे। इसे बैक में थोड़ा सा सपोर्ट देने की ज़रूरत है थोड़ी देर के लिए, जब तक ग्लू सूख जाएगा। अब हम ये इंसेंस होल्डर भी यहाँ पर सुपर ग्लू से फिक्स कर देंगे कुछ इस तरीके से। अब इसे हम सूखने के लिए करीब करीब एक दिन के लिए छोड़ देंगे। ये हमारा इंसेंस बर्नर तैयार है। हम अपने गणपति जी को इसमें विराजित करेंगे और बैक फ्लो इंसेंस स्टिक जो है उसको हम यहाँ पर इस तरीके से रख देंगे। एक्चुअली ये जो इंसेंस स्टिक होता है इसमें नीचे होल होता है, जिसकी वजह से स्मोक नीचे आता है, जिसकी वजह से ये एक ब्यूटीफुल स्मोक फाउंटेन की तरह लगता है। आपको मेरी वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। Happy Ganesh Chaturthi to all.